पहले मैं आपको प्रणाम करता हूं, मेरा प्रणाम को आप स्वीकार करें। किशनगंज की पावन धरती पे आप आए हैं, आपका अभिनंदन है, स्वागत है। मैं क्वेश्चन करने से पहले एक बात बता देना चाहता हूं कि मेरा नाम है मनीष कुमार जालान, मेरी प्लाईवुड की फैक्ट्री है और उसमें हम तीन पार्टनर हैं, एक मुस्लिम पार्टनर भी उसमें है। मेरा बिजनेस 18 साल से उनके साथ है। कभी धर्म, धर्म के कारण कभी कोई कंट्रोवर्सी हमारे बीच में नहीं आई है और भगवान के आशीर्वाद से मैं चाहता हूं कि आगे भी नहीं आएगा। मेरा प्रश्न आपसे है कि सनातन धर्म और इस्लाम में क्या समानता है, उसके बारे में मुझे थोड़ा सा क्लियरिफिकेशन।
भाई साहब का सवाल है कि उसकी प्लाईवुड की फैक्ट्री है, तीन पार्टनर, एक पार्टनर मुसलमान है, कभी भी कंट्रोवर्सी नहीं है और इंशाअल्लाह नहीं आएंगी। उनका सवाल है कि सनातन धर्म और इस्लाम में क्या यकसानियत है, वो जानना चाहते हैं। हिंदू मज़हब की सबसे अहम किताब है वेदा। दयानंद सरस्वती ने सनातन धर्म को और आम किया। और वो सही कहते हैं कि हमें मानना चाहिए वेद, वेद सबसे ऊंची किताब है। स्मृति और श्रुति, श्रुति मतलब जो भगवान की तरफ से, स्मृति मतलब जो इंसानों ने लिखी है। श्रुति में आता है वेद और उपनिषद। तो सनातन धर्म के मुताबिक और इस्लाम के मुताबिक भी आप देखेंगे दोनों में खुदा के बारे में, ईश्वर के बारे में, अल्लाह के बारे में जो लिखा है वो यकसा है। आप जब पढ़ेंगे छंदोग्य उपनिषद चैप्टर नंबर 6 सेक्शन नंबर 2 श्लोक नंबर 1 में लिखा हुआ है संस्कृत में, एकम एविद्वितीयम, खुदा एक है, भगवान एक है, दूसरा नहीं है। लिखा है श्वेताश्वतर उपनिषद में चैप्टर नंबर 6 श्लोक नंबर 9 में, नाचस्य कसिज जनिता न चदीपा, कि उस ईश्वर का कोई रब नहीं, उस ईश्वर के कोई वालिदैन नहीं, उससे ऊंचा कोई नहीं, ना उसका कोई वालिदैन ना कोई वालदा है। लिखा है श्वेताश्वतर उपनिषद में चैप्टर नंबर 4 वर्स नंबर 19 में, न तस्य प्रतिमा अस्ति, उस ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं। प्रतिमा संस्कृत लफ्ज़ है जिसके मानी अक्स, picture, painting, photograph, idol, statue, sculpture. तो लिखा है उस ईश्वर, उस भगवान की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं, कोई पिक्चर नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई पोर्ट्रेट नहीं, कोई आइडल नहीं, कोई स्कल्पचर नहीं, कोई स्टैच्यू नहीं। आगे जब आप पढ़ते हैं ये सारी चीज़ें कुरान में भी लिखी है, मैं उसके ऊपर आऊँगा। ये है ईश्वर के बारे में जो लिखा गया है। उसी तरीके से अब आगे जब पढ़ेंगे यजुर्वेद चैप्टर नंबर 40 वर्स नंबर 8 और 9 में, उसमें लिखा है अंधात्म प्रविशंति या असंभूति उपासते। अंधात्म मीन्स अंधकार, प्रविशंति मतलब दाखिल होना, अंधात्म प्रविशंति या असंभूति मुपास्ते, वो अंधकार में दाखिल हो रहे हैं जो लोग असंभूति की पूजा करते। असंभूति मतलब नेचुरल थिंग्स लाइक हवा, पानी, आग। जो नेचुरल थिंग की पूजा करते हैं जैसे हवा, पानी, आग, वो अंधकार में दाखिल हो रहे। और वो श्लोका कंटिन्यू होता है, वो लोग और घोर अंधकार में दाखिल हो रहे जो संभूति की पूजा करते। संभूति मतलब इंसान की बनाई हुई चीजें, टेबल, चेयर, आइडल, मूर्ति, इसकी पूजा करेंगे तो और घोर अंधकार में दाखिल होंगे। और लिखा है ऋग्वेद में, जिल्द नंबर एक, हिम नंबर 164, वर्स नंबर 46, एकम सत विप्र बहुधा वेदांते, सत्य एक है, खुदा एक है, एकम सत विप्र बहुधा वेदांते। लोग, विद्वान लोग उस ईश्वर को कई अलग नाम से पुकारते हैं, ईश्वर को कई अलग नाम से पुकारते। यही चीज लिखा है कुरान में जो मैंने जिक्र किया हूँ, सूरह इसरा में, सूरा नंबर सत्रह आयत नंबर एक सौ दस, कुल उदुल्लाह विदुर रहमान अय्यमा तदु फलाहुल अस्माउल हुस्ना, चाहे कहो अल्लाह या रहमान, उसे अच्छे नाम से पुकारो क्योंकि अल्लाह के सारे अच्छे नाम हैं। लेकिन ऐसी कई मिसाल दी गई, ऋग्वेद आप पढ़ेंगे, ऋग्वेद जिल्द नंबर दो चैप्टर नंबर एक श्लोक नंबर तीन में पढ़ेंगे, उसमें एक एट्रीब्यूट दिया गया है ब्रह्मा। ब्रह्मा कहते हैं बनाने वाले खुदा को, ब्रह्मा कहते हैं बनाने वाले खुदा को। हमें कोई एतराज़ नहीं अगर कोई कहता है कि ईश्वर बनाने वाला है, उसका तर्जुमा करते अरबी में हो जाता है खालिक, हमें कोई एतराज़ नहीं। लेकिन अगर कोई कहता है कि ईश्वर वो ब्रह्मा है जिसके चार सिर है, हर सिर पे मुकुट है, तो हम मुसलमान उस पर एतराज़ करते हैं, क्योंकि आप भगवान को अक्स दे रहे और आप यजुर्वेद चैप्टर नंबर बत्तीस श्लोका नंबर तीन के खिलाफ जा रहे, ना तस्य प्रतिमा अस्ति, उस ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं। आपने प्रतिमा दिया तो गलत किया। इसी तरीके से आगे आप पढ़ेंगे, लिखा हुआ है ऋग्वेद में, किताब नंबर छः, हिम नंबर 46, श्लोक नंबर सोलह में, या एक इस मुश्ती ही, भगवान एक ही है, सिर्फ उसकी तारीफ करो। और ब्रह्म सूत्र Hinduism का है, एकम ब्राह्म देवत्या नास्ते नेना नास्ति किंचन, भगवान एक ही है, दूसरा नहीं है, नहीं है, नहीं है, जरा भी नहीं है, सिर्फ एक खुदा है, उसके अलावा कोई नहीं है। अगर कोई मुसलमान से पूछेंगे कि सबसे बेहतरीन क्या डेफिनेशन है खुदा की, अल्लाह की, वो जवाब आपको देगा सूरह इखलास, सूरा नंबर 112 आयत नंबर एक से चार, जिसमें लिखा है कुल हुवल्लाहु अहद, कहो कि अल्लाह एक है, अल्लाह समद, अल्लाह जो बेनियाज है, लम यलिद वलम यूलद, ना वो किसी को जना है ना किसी से जना है, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, उसके जैसा कोई नहीं है। ये चार लाइन का डेफिनेशन है कुरान मजीद में सूरह इखलास सूरा नंबर 112, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते कुल हुवल्लाहु अहद, कहो कि अल्लाह एक है, अल्लाह समद, अल्लाह जो बेनियाज है, लम यलिद वलम यूलद, ना वो किसी को जनता है ना किसी से जना है, वलम यकुल लहू कुफुवन उसके जैसा कोई नहीं। अगर कोई भी चीज़ को आप कहते हैं खुदा है, भगवान है, ईश्वर है, अगर ये चार लाइन के डेफिनेशन में उतरता है, हम मुसलमान को कोई एतराज़ नहीं मानने के लिए कि वो ईश्वर है कि वो खुदा है। तो ये सनातन धर्म के खुदा एक है, उसका कोई अक्स नहीं, हूबहू मिलता है कुरान मजीद से। लेकिन मैं एक स्टेप आगे जाता हूं, है ना? यहां तक के तो सही है, दयानंद सरस्वती ने कहा ईश्वर के बारे में, मैंने मान लिया। मैंने थोड़ी और रिसर्च किया, मैंने कहता हूँ मैं दयानंद सरस्वती और विद्वान हूँ, और रिसर्च किया हूँ। रिसर्च में लिखा है वेद में, पुराना में, कि एक आखिरी अवतार आने वाले हैं। इसका जिक्र दयानंद सरस्वती ने नहीं किया। क्यों नहीं किया मैं जानता नहीं, लेकिन लिखा है भविष्य पुराना मतलब जो भविष्य के बारे में आपको कह रही है। अगर आप पढ़ेंगे वेद और भविष्य पुराना और बाकी पुराना, कई जगह आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। मैं पूरा तफसीर से नहीं बोलूँगा, हवाले दूंगा तो आसान होगा। आप पढ़ेंगे भविष्य पुराना पर्व तीन, खंड तीन, अध्याय तीन, श्लोका पाँच से आठ तक, इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। आगे पढ़ेंगे भविष्य पुराना पर्व तीन, खंड तीन, अध्याय तीन, श्लोका दस से सत्ताईस में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। अगर आप पढ़ेंगे अथर्ववेद किताब नंबर बीस, खंड नंबर एक सौ सत्ताईस, श्लोका नंबर एक से चौदह में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। इसे कहते हैं कुंटप सुक्तास। अगर आप पढ़ेंगे ऋग्वेद किताब नंबर एक, चैप्टर नंबर तिरेपन, श्लोका नंबर नौ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। कई जगह पे उनका नाम से जिक्र है और बड़ी तफसील से जिक्र है कल्कि पुराना में। कल्कि पुराना चैप्टर नंबर दो, श्लोक नंबर पाँच, सात, नौ, पंद्रह, यहाँ पढ़ेंगे, इसमें लिखा है कि कल युग में, कल युग मतलब आखिरी युग में आएंगे आखिरी अवतार। अवतार जैसा मैंने कहा का मतलब नहीं कि भगवान नीचे आना। अवतार एक संस्कृत वर्ड है जिसका मानी अवतर, अवतर मतलब खुदा ने भेजा, खुद खुदा नहीं आ रहा है। It belongs to God, not God himself. इसीलिए इसका कॉन्सेप्ट है मैसेंजर, पैगंबर। तो कल युग में कल्कि अवतार आएगा, उसके बाप का नाम है विष्णु यास। विष्णु मतलब ईश्वर खुदा, यास मतलब खुदा का बंदा। अरबी में कहीं हो जाता अब्दुल्ला, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम था। उसकी माँ का नाम होगा सुमति, सुमति मतलब अमन शांति। अरबी में कहेंगे आमिना, जो नाम था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालदा का नाम। वो पैदा होंगे एक अमन के शहर में जो था मक्का। वो पैदा होंगे ऐसे खानदान में जो उस शहर का रखवाला था, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश खानदान में पैदा हुए। पहली वही उन्हें आएंगे एक गार में, एक केफ के अंदर। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पहली वही आए गार हिरा में, रात के वक्त हम जानते हैं। फिर वो माइग्रेट करेंगे नॉर्थवर्ड और वापस आएंगे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की, मदीना फिर वापस आया।
उनके चार करीब दोस्त होंगे, सबसे पहले चार खुलफा राशिदीन। ऐसे कई तफसील है। तो खुदा के जिक्र के बाद जो वेद में यकसानियत है, जो कुरान से मिलती है, वो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र। और भी यकसानियत है, ये तो सिर्फ खुदा के बारे में और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। और यकसानियत है, शराब मत पियो, जैसा मैंने कहा कुरान में लिखे सूरह माइदा सूरह पाँच आयत नंबर नब्बे, शराब मत पियो। मनुस्मृति चैप्टर नंबर नौ श्लोक नंबर दो सौ पच्चीस में लिखा है। कुरान में लिखा है जुआ मत खेलो, सूरह माइदा सूरह पाँच आयत नंबर नब्बे, मनुस्मृति चैप्टर नंबर नौ श्लोक नंबर दो सौ पच्चीस में जुआ मत खेलो। हिजाब पहनना चाहिए, कुरान में लिखा है सूरह नूर सूरह नंबर ट्वेंटी फोर चौबीस आयत नंबर तीस और इकतीस, ऋग्वेद में लिखा है जिल्द नंबर आठ में। इस तरीके से कई यकसान है। सबसे अहम दो यकसानियत है पुनर्जन्म वेद में, कुरान में। सबसे अहम यकसानियत खुदा है कि उसका अक्स नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है। आप मानते हैं भाई साहब कि खुदा एक है?
मुझे जानकारी नहीं है।
आप मानते खुदा एक है कि नहीं मानते?
मुझे जानकारी नहीं है और अपने धर्म को जो जानता हूँ उस हिसाब से हमें, हम तो सभी देवी देवताओं को मानते हैं और हमें मानना भी चाहिए, ये हम जानते हैं।
आपके द, आपके धर्म में सबसे ऊंची किताब कौन सी है?
हम तो गीता को मानते हैं,
गीता क्या है? वेद का निचोड़ है। सबसे ऊंची किताब हिंदू धर्म में है वेद,
वेद।
जो है श्रुति, वेद, उपनिषद। फिर आएंगे आपके महाभारत। भगवत गीता अठारह चैप्टर है महाभारत के, अठारह चैप्टर महाभारत का एक हिस्सा है। श्री कृष्ण अर्जुन को सलाह देते हैं क्या करना चाहिए, वो उसे कहते हैं भगवत गीता। आप समझे ना?
जी।
कहते हैं ये निचोड़ है वेद का, लेकिन वेद तो पहले समझो आप, बराबर ना? तो वेद में जब लिखा है इतना खास तौर के कि भगवान एक है, तो आप क्यों इतने देवी देवता में मानते?
नहीं, ये
तो आपको तहकीक करना पड़ेगा ना। तो मैं जो कह रहा हूँ उसे लिखिए, या ऑलरेडी अवेलेबल है किताब में, किताब जाइए पढ़िए, वेद पढ़िए। ये ज़ाकिर मुंबई से आया, बेगम बाकी तो नहीं कर रहा है, हवाला दे रहा है इधर से उधर, मैं भी फेंक रहा है, हो सकता है ना फेंक रहा हूँ।
नहीं नहीं नहीं, आप जितनी बात को बोल रहे हैं PeaceTV में भी देखता हूँ।
देखते माशाअल्लाह,
हाँ, तो अब आप वेद के बारे में बोले हैं और बताए हैं, आपका चैप्टर नंबर और पन्ना नंबर तो मेरे दिमाग में आया नहीं कि ठीक है बोल रहे हैं तो कुछ तो कुछ होगा उसमें, और कुछ तो कुछ होगा।
कुछ ना कुछ तो होगा, तो कुछ ना कुछ होके छोड़िए मत, तहकीक कीजिए, या गलत या सही।
नहीं अब करूंगा, नहीं अब करेंगे और
अब करेंगे, कितने दिन में कंप्लीट करेंगे? एक हफ्ते में।
कर लूंगा, कोई बड़ी बात थोड़ी है।
भाई एक हफ्ते में मैं आपके पार्टनर से पूछूंगा। आपने बोला अब तक कंट्रोवर्सी नहीं हुई, खाली कंट्रोवर्सी होना जरूरी नहीं है, आप उसको अच्छाई की तरफ लेके आओ, वो आपको अच्छाई की तरफ लेके आएगा।
मैं, मेरा पार्टनर मैं
कंट्रोवर्सी नहीं करना। अगर आदमी बोला दो जमा दो पाँच, अरे जान दे यार, मेरा पार्टनर मुझे ज़्यादा पैसा दे रहा है, पाँच रुपया दे रहा है, दो जमा दो पाँच, तो गलत है ये। गलत है तो बोलना चाहिए। कंट्रोवर्सी नहीं होना अच्छी बात नहीं, कंट्रोवर्सी होके सच्ची राह पे लेके आना अच्छी बात है। आप समझ रहे हैं नहीं? तो आपके पार्टनर से कहो, इतने अठारह साल से आपके पार्टनरशिप किए, अभी आप एक हफ्ते में तहकीक करेंगे ज़ाकिर क्या बोलता है, और पार्टनर से डिस्कस करो, बराबर ना?
नहीं, आप ठीक बोल रहे हैं। मेरे पार्टनर का नाम भी मैं बताना चाहूँगा, सैयद सैयद मजरुल हसन साहब नाम है उनका।
हाँ बता बता दो। सजरुल सैयद मजरुल हसन साहब, तो लाखों लोग सुन लिए ना, तो सैयद मजरुल हसन साहब को पकड़ लेना,
हाँ, और वो हमारे से पंद्रह साल बड़े भी हैं, मेरे से मेरे से पंद्रह साल बड़े भी हैं।
माशाअल्लाह। हाँ,
हमारी डिस्कस होती है, सब चैप्टर पर डिस्कस होती है, परंतु मैंने क्या कहा कि हमारे बीच में किसी तरह का कोई भी कंट्रोवर्सी नहीं होता है। और आपने वेद के बारे में बताया, जरूर मैं वेद को भी पढ़ूंगा।
वो भी कंट्रोवर्सी नहीं है, कंट्रोवर्सी नहीं, यकसानियत है।
आज कुछ आपसे लेके जा रहा हूं, मैं देखे नहीं जा रहा हूं, मैं आपसे लेके जा रहा हूं। मेरे मन में जिज्ञासा थी, मैं आपसे क्वेश्चन किया, आपने मेरे क्वेश्चन का जवाब दिया, इसके लिए मैं धन्य हूं। और मैं अपने जो आप वेद के बारे में बोले, मैं ज़रूर उसको पढ़ूंगा और सात दिन में ही पढ़ूंगा।
इंशाअल्लाह आप पढ़िए, तहकीक कीजिए, लेके जा रहे, अगर आप कबूल करेंगे तो मुझे देके भी जाएंगे सवाब इंशाअल्लाह।
मेरा प्रणाम को फिर स्वीकार करें आप। इसी के साथ मैं अपने शब्दों को विराम देता हूँ।